Welcome back to my channel. तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी एंड बहुत इजी क्विक आसान रेसिपी पाव भाजी, जो कि हम कुकर में झटपट 10 मिनट के अंदर ही ये रेडी करने वाले हैं। तो चलिए देख लेते हैं क्या इंग्रेडिएंट्स हैं। तो यहाँ पे बहुत सारी वेजीज़ इसमें पड़ती है पाव भाजी में। तो देखिए यहाँ पे मैंने दो आलू लिए हैं बड़े, इसको मैंने ऐसे क्यूब्स में कट कर लिया है। और इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे शिमला मिर्चें ली हैं, तीन मैंने यहाँ पे शिमला मिर्चें ली हैं, इसको भी मैंने बारीक काट लिया है। मैंने एक छोटी फूल गोभी ली है जिसे मैंने नमक के पानी में उबाल लिया है ताकि इसके जो कीड़े हैं वो सारे निकल जाएं। इसी के साथ साथ यहाँ पे मैंने एक बड़ा टमाटर लिया है और मैंने यहाँ पे हरे मटर लिए हुए हैं। देखिए इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे एक गाजर ली है जिसे मैंने ऐसे क्यूब्स में बारीक बारीक कट कर लिया है। इसी के साथ साथ मैंने एक प्याज, बड़ा प्याज मैंने इसको चॉप कर लिया है। साथ साथ यहाँ पे नमक स्वाद अनुसार आप ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे नींबू मैंने लिया है, आधा नींबू। इसी के साथ साथ यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट मैंने एक टेबल स्पून लिया है, हरा धनिया लिया है ढेर सारा, और इसके साथ मैंने लिया है यहाँ पे red chilli powder one tablespoon. अगर आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे बटर एक क्यूब ले लिया है और यहाँ पे दो बड़े चम्मच मैंने पाव भाजी मसाला ले लिया है। पाव भाजी मसाला बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस पे। तो यहाँ पे सबसे पहले अभी हम क्या करेंगे कि कुकर में इन सारी सब्जियों को फटाफट से पका लेंगे। चार सीटियों में जो सारी हमारी सब्जियाँ हैं बहुत ही अच्छे से गल जाएगी, पक जाएगी। तो हम ये सारी वेजिटेबल्स को कुकर में ऐड करने के बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे एक से डेढ़ ग्लास, और इसके बाद हम इसे धीमी आंच पे चार सीटियाँ हम लगा देंगे। तो ये बहुत ही अच्छे से मैश हो जाएंगी। इसे हमें स्मैशर भी यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप चम्मच से भी इसे अगर मैश कर लोगे तो ये इतनी स्मूथ हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे मैंने वन ग्लास लिया है, इसके बाद मैंने आधा ग्लास और पानी ऐड किया है, तो डेढ़ ग्लास मैंने पानी ऐड किया है। इसके बाद मैंने इसमें चार सीटियाँ लगा दी है। तो सारा प्रेशर निकाल लीजिएगा, नहीं तो ये आपके हाथ पे आ सकती है भाप। तो ये देखिए हमारी जो सब्जियां हैं काफ़ी अच्छे से गल चुकी है। ये इतने अच्छे से गल गई है चार सीटियों में कि आप देख पा रहे होंगे कि पाँच छः बार चलाया और एक स्मूथ सा पेस्ट हमारा यहाँ पे रेडी हो चुका है। तो चलिए हम चलते हैं तड़के वाले प्रोसेस पे। तो यहाँ पे मैंने एक पैन में दो बड़े चम्मच बटर ले लिया है। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे ऐड करूँगी एक बड़ा चम्मच ऑयल, और हम यहाँ पे हमारा जो बटर है इसको मेल्ट कर लेंगे। तो जैसे ही हमारा बटर यहाँ पे मेल्ट हो जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे बारीक चॉप किए हुए प्याज। तो ये देखिए बारीक बारीक मैंने बड़ा प्याज लिया था ये, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया था। और अब हम प्याज को पका लेंगे दो मिनट तक।
जैसे ही हमारे प्याज हल्के गुलाबी होने लगेंगे, देखिए तो हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे भी हम अच्छे से चला लेंगे। एक मिनट के अंदर ये अच्छे से पक जाएगा। तो ये देखिए, अब हम यहाँ पे हमारा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे। इसी के साथ साथ नमक हमने पहले सब्जियों में भी मिलाया है तो ध्यान रखिए कि नमक थोड़ा कम ही ऐड करें। साथ ही साथ मैंने दो बड़े चम्मच यहाँ पे Pavbhaji मसाला भी ऐड किया है। ध्यान रखिए कि जो Pavbhaji मसाला होता है इसमें बहुत खटास होती है तो अगर आपको खट्टा पसंद है तो आप टमाटर ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, पर बट अगर आप खट्टा पसंद नहीं करते हैं तो टमाटर थोड़े कम यूज़ कीजिए। तो यहाँ पे जो हमने पेस्ट बना लिया था वेजिटेबल्स का, हमारी सब्जियों का, ये मैंने ऐड कर दिया है। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारे मसाले हैं ये पेस्ट में अच्छे से मिक्स हो जाए। और मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी भी ऐड कर लिया है तो इसकी कंसिस्टेंसी है ये काफ़ी अच्छी हो जाएगी। तो ये देखिए, यहाँ पे हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए, ये हमारा जो परफेक्ट Pavbhaji वाला मसाला है ये रेडी हो चुका है। अब हम इसे दो मिनट तक ढक के पका लेंगे और उसके दो मिनट के बाद हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए, जो हमें यम्मी डिलीशियस सी हमारी जो Pavbhaji है ये रेडी हो चुकी है। और अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। इससे पहले हम इसमें नींबू का रस ऐड करेंगे। अगर आप खट्टा पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप कर दीजिए। तो यहाँ पे मैंने ये आधे नींबू का रस जो है ये ऐड कर लिया है। तो इसके बाद हम यहाँ पे धनिया पत्ता ऐड करने वाले हैं। ढेर सारा धनिया पत्ता मैंने ऐड कर लिया है और ये हमारे डिलीशियस सी जो Pavbhaji है ये रेडी हो चुकी है। तो आप भी ट्राई कीजिए, बहुत ही इजी रेसिपी है। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे मसाला पाव हमारा रेडी कर लेते हैं। भाजी रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे मैंने हाफ स्पून बटर ले लिया है तवे पे। इसमें ये जो हमारी भाजी है, मैंने ये आधा चम्मच भाजी ऐड की है तवे पे और मैंने जो हमारे पाव है इसको बीच में से ऐसे कट कर लिया है और बटर और भाजी मैंने ऐसे तवे पे सेक लिए है। ऊपर से मैंने धनिया पत्ता ऐड किया है। अब इसे हम पका लेते हैं दोनों साइड से। तो ये देखिए जो हमारा मसाला पाव है तो ये रेडी हो चुका है। अब हम यहाँ पे और थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसे कर लेते हैं सर्व। तो ये गर्मा गर्म बहुत ही टेस्टी लगता है Pavbhaji. आप प्लीज़ इसे ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share, subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching.